दिन भर की भागा दौड़ी और थकान के बाद अगर रात को सोते समय khatmal काटे तो कोई भी इंसान बेचैनी महसूस करेगा। khatmal के काटने से खुजली, त्वचा पर चकत्ते और फफोले हो सकते हैं। ये आपको इतना परेशान कर देते हैं कि आप रात भर ठीक से नहीं सो पाते। दोस्तों, अगर आप khatmal से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में कुछ घरेलू उपाय जिससे कि आप khatmal को हमेशा हमेशा के लिए अपने घर से भगा सकते हैं। हमारा पहला तरीका है नीम की पत्तियाँ। नीम की पत्तियों को अच्छी मात्रा में लेकर उन्हें 10 से 15 मिनट तक आपको उबालना है। इस पानी से पूरे घर में पोछा लगाएं, इससे khatmal दूर हो जाएंगे और घर में मच्छर मक्खी भी दूर रहेंगे। आप इस पानी से कपड़े भी धो सकते हैं, इससे आपके कपड़ों पर अगर khatmal हो चुका है तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। आप इस पानी को स्प्रे बॉटल में भरकर घर के कोनों और दरारों में भी स्प्रे कर सकते हैं, इससे घर में छुपे हुए khatmal मर जाएंगे। हमारा अगला तरीका है khatmal वाली जगह पर मिट्टी के तेल का यूज़ करके भी केरोसिन के तेल का आप छिड़काव कर सकते हैं। ऐसा करने से सारे khatmal फर्नीचर से बाहर भाग जाएंगे और फिर आप उसे आसानी से मार सकते हैं। आप चाहें तो पुदीने का भी प्रयोग कर सकते हैं। पुदीने की गंध को khatmal बिल्कुल भी सहन नहीं कर पाते हैं, तो कुछ पुदीने की पत्तियों को आपको लेना है और अपने बिस्तर के पास रख दें। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो कुछ पुदीना के पत्ते उनके पलने में रख दें। पुदीना के पत्ते खटमलों को दूर रखने में हमारी काफ़ी ज़्यादा सहायता करते हैं। आप चाहें तो इसके लिए बेकिंग सोडा का भी प्रयोग कर सकते हैं। बेकिंग सोडा भी एक घरेलू उपाय है जिसकी सहायता से आप khatmal जैसे कीड़ों से निजात पा सकते हैं। बेकिंग सोडा khatmal के अंदर से नमी निकाल देता है, जिससे कि khatmal कमज़ोर पड़ जाते हैं और आसानी से मर जाते हैं। khatmal मारने का ये तरीका काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। लाल मिर्च की गंध से khatmal विचलित हो जाते हैं, जिससे वह जल्दी मर जाते हैं। तो दोस्तों, यही थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दें। Thank you, thanks for watching my video.